नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। और सज्जनों, 2024 में फरवरी का महीना ये tula rashi वालों के लिए कैसा रहने वाला है, इसके अंदर क्या-क्या सुखद और दुखद परिणाम हमें भोगने पड़ सकते हैं, क्या-क्या अड़चनें हमारे सामने आ सकती हैं और कैसे-कैसे हम इस महीने को पार कर सकते हैं। तो tula rashi वाले विशेष करके ध्यान दें, आपकी पंचम स्थान के अंदर शनि की स्थिति है, छठे स्थान में राहु है, सप्तम स्थान के अंदर आपके बृहस्पति हैं, जो बृहस्पति 24 अप्रैल तक यहाँ पर चलेंगे, उसके बाद में वो अष्टम स्थान के अंदर चले जाएंगे। अब शनि पंचम स्थान में बैठ करके थोड़ा सा आलसी प्रमादी तो बनाता है, लेकिन रिजल्ट अच्छे देता है। आप अगर पढ़ने वाले हैं तो उसके रिजल्ट अच्छे आएंगे और आपके जो है इंटरव्यू आदि आपका है तो उसके अंदर भी आपको सफलता प्राप्त होगी। लेकिन यहाँ पर बैठकर के शनि पति पत्नी के बीच, अगर कोई शादीशुदा जो लोग हैं उनके पति पत्नी के बीच संबंधों में बिगाड़ उत्पन्न हो सकता है, दो पार्टनरों के बीच में जो है आपस में मनमुटाव हो सकता है। इसके अलावा ये जो है कुटुंब के अंदर भी अच्छा परिणाम नहीं देते, तो इसलिए शनि का उपचार करें, तेल का दान करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, जिससे कि ये पीरियड आपका अच्छा गुजर जाए। राहु आपके छठे स्थान के अंदर विद्यमान है, शत्रुओं का समूल नाश। कोर्ट में अगर कोई इस समय पर परिणाम निकलने वाला है तो आपके अनुकूल निकलेगा। रोगों का नाश और कुछ इनकम इस प्रकार की होगी कि अगर आप कर्जदार हैं तो कर्जे भी आपके कम होंगे। बृहस्पति जो है वो आपके सप्तम स्थान में है, तो सप्तम स्थान दैनिक व्यापार के लिए, दो पार्टनरों के लिए, चाहे वो व्याप-, अपने बिजनेस के पार्टनर हैं और चाहे वो अपने जो है लाइफ पार्टनर हैं, उनके साथ अच्छा तालमेल जो है बृहस्पति बनाएंगे। मन को साफ रखेंगे, शुद्ध रखेंगे, धार्मिक वातावरण के अंदर, धार्मिक विचारों के अंदर आप रहेंगे और भाई बंधुओं के साथ भी ये जो है अच्छा तालमेल बनाने वाले हैं। बाकी जब 24 अप्रैल के बाद बृहस्पति अष्टम स्थान में आपके चले जाएंगे तो अष्टम बृहस्पति ठीक नहीं होते हैं। स्वास्थ्य के लिए, धन के लिए कुछ, अ, जो है वो परिणाम देने वाले होते हैं, तो उसकी बात तो जो है आगे की है, वो वार्षिक फलों के अंदर आप देखें। लेकिन फरवरी का महीना आपका कुल मिलाकर के और अच्छा जाने वाला है। अब दैनिक राशिफल जो है मैं आपको देता हूँ, तो 1 2 3 4 5 6 और 7 ये तारीखें, 7 दिन आपके लिए बहुत अनुकूल हैं।
जो भी कार्य आपका आपने जो है पेंडिंग रख रखा है वो इस समय पर कर लें तो वो सफल हो जाएगा। और इस समय पर बहुत ही आनंदपूर्वक रहने का समय है और उल्लास के साथ में आपका समय ये गुजरेगा। भाई बंधुओं का साथ आपका अच्छा रहेगा, मित्रों का साथ आपका अच्छा रहेगा, कुटुंब का साथ आपका अच्छा रहेगा, धन का आगमन होगा। 8 और 9 तारीख ये थोड़ी चिंताजनक रह सकती है, तो उसके अंदर जो है दूध और चीनी का दान करें, मन जो है थोड़ा सा आपका ठीक रहेगा। कोई समाचार ऐसा मिल सकता है जिससे कि मन खिन्न हो जाए। लेकिन 10 और 11 तारीख पढ़ने वालों के लिए बहुत बढ़िया है और हर किसी को जो है, जो भी tula rashi वाले हैं वो हर किसी को ये 2 दिन बहुत बढ़िया जो है गुजरने वाले हैं। लेकिन अब आगे 12 और 13 तारीख इसके अंदर आपको सावधान रहना होगा। अपने वाणी के द्वारा, अपने व्यवहार के द्वारा कोई ऐसा कारण बन सकता है जो किसी के साथ में जो है विवाद हो जाए, तो ये इसमें अपने आप को कंट्रोल रख करके और आप आगे चलें। 14, 15, 16 तारीख ये सबके लिए बहुत बढ़िया है। परिवार से संबंधित, पति पत्नी से संबंधित, दो जो है पार्टनरों से संबंधित ये जो है समय आपका अच्छा गुजरने वाला है। लेकिन आगे जा कर के फिर जो 2 दिन हैं यानी 17 और 18 तारीख, ये आपके स्वास्थ्य के लिए अनुकूल नहीं है। इस समय पर स्वास्थ्य आपका गिर सकता है, तो कोई लंबी यात्रा या कोई नया कारोबार इस समय पर आप ना करें। 19-20 तारीख, 21, 22, 23 तारीख, 24 और 25 तारीख, यहाँ तक खुशियाँ मनाइए, आनंद मनाइए। हर प्रकार का रुका हुआ कार्य इस समय पर पूर्ण होगा। जो पहले से आपने काम पेंडिंग छोड़ रखा है उस काम को भी आप इस समय पर करें तो उसके अंदर जो है सफलता आपको प्राप्त होगी। लेकिन 26, 27, 28 तारीख इसको जो है सावधान हो जाएं, इसमें कोई देन लेन ना करें, कहीं इन्वेस्टमेंट ना करें, वरना नुकसान हो सकता है। कहीं आपके साथ में कोई भी धोखा हो सकता है, चीटिंग हो सकती है, तो इस समय पर आपको जो है सावधानी से गुजारना चाहिए। बाकी 29 तारीख आपके लिए बहुत बढ़िया है। ये जानकारियाँ हमने दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और जो भी आप जानना चाहते हैं जान करके लाभ उठाएं। नमस्कार।